प्रद्धान मंत्री श्री नौरेंदर्ण जी उपराश्टुपति श्री एम भेक्यान आईडू जी प्रद्धान मंत्री श्री नौरेंदर्ण मती जी लक्षोखा के स्पिकार श्री ओम भील्ला जी चिफ जस्टिस एन बी रमन्ना जी सन्मानित सांग्सत्कन अन्यो महानुभोव देवियों और सोजोनों तथा मेरे प्यारे देशो वास्यों सभी को जोहार भारत के सर्वच सुम्विधनिक पद्पर निर्पाचित करने के लिए मैं सभी संग्सोदों और सभी विधान सभा सद्वश्यों का हार्दीक आभार्व्यक्त करतें आपका मत देश के परोणो नागरिकों के विश्वास की अभिव्यक्ति है में भारत के समस्त नागरिकों की आशा अकांख्या और पधिकारों की प्रतिक इस पवित्र संग्सोद से सभी देश वासियों का पूरी बिनम्रत्य से और बिनंदन करतें आपकी आत्मियता आपका विश्वास और आपका सोयोग मेरे लिए इस नई दाइत्तों का निभाने में मेरी बहुत बड़ी ताकत रहे मुझे राष्टपती के रूप में देश ने एक ऐसे महत्तोपन कालखन में चुना है जो खाम अपनी आजादी का उम्रित महस्व मना रहा है आज से कुछ दिन बाद ही देश अपने साधिनता के 75 वस पुरी करेगा यह भी एक संजोग है कि जोग देश अपनी आजादी के पचासवें वस का पर्प मना रहा था तो भी मेरे राजनीतिक जीवन की सुरुआत हुई थी और आज आज आजादी के 55 विए बस में मुझे यह नाया दाइत्तों मिला है इसे इतिहासिक समय में जो भारत अगले 25 वर्सों के भीजन को हासिल करने के लिए पूरी उच्चा से जूटा हुआ है मुझे यह जीवेदारी मिलेना मेरा बहुत बड़ा सोभाग्य है मैं देश की एसी पहली राष्टपिती भी हुँ जिसका जन आजाद भारत में हुआ है हमारे साधिन्ता सेनानियों ने आजाद हिंदूस्तान के हम नागुरिकों से जो अपेखाई की थी उनकी पूर्ति के लिए इस अम्रितकाल में हमें तेज गति से काम करना होगा इन पजिस बर्सों में अम्रितकाल की सिध्धी का रास्ता दो पट्री पर आगे बढ़ेगा सब का प्रयास और सब का कर्तब भारत के उज्जल भविशत के नहीं विकास जात्रा हमें सब के प्रयास से करनी है कर्तब व्यपद पर चलते हुए करनी ही है काल यानि 26 जुलाई को कारगिल विजोई दिवस भी है ये दिन भारत की सेनाओं के सर्य और सोयों दोनों का ही प्रतिक है मैं आज देश की सेनाओं को तो था देश के समस्त नागरिकों को कारगिल विजोई दिवस की अगरिम सुब कामनाई देती देवियों और सुजों मैंने अपनी जीवन जात्रा पूर्वी भारत में ओडिशा के एक छोटी से आदिवासी गाउं से सुरू की थी मैं जिस प्रिस्ट भूमी से आती हूँ उहां मेरे लिए प्रारूम्बिक सिच्छा प्राप्त करना भी एक सपने जैसा ही था लेकिन उन्हेक वाधाओं के बाब जूत मेरा संकल द्रेड रहा और मैं पॉलेज जाने वाली अपने गाउं की पहली बेटी थी मैं जन्चातियों समाज से हूँ और वार्ड कांसिलर से लेकर भारत की राष्टपती बनने तोका अबस्वर मुझे मिला है यह लगतंत्र की जननी भारत वर्षकी महानता है यह हमारे लगतंत्र की ही सक्ति है कि उसमें एक गरीब घर के पैदा हुने बेटी दूर सुदूर आदिवासी छेत्र में पैदा हुई बेटी भारत के सर्बज संभिधानिक पत तक पहुंच सकते हैं राष्टपती के पत पहुंचना मेरी व्यक्तिकत उपलब्धी नहीं यह भारत की प्रत्यक गरीब की उपलब्धी है अम्रानीर बाचन इस बात का सुबूत है कि भारत में गरीब सपने भी देख सकता हैं और उन्हें पूरा भी कर सकता है और यह मेरे लिए बहुत संतश की बात है कि जो सधियां से बंचित रहे जो जीवन विकास के लाब से तूर रहे वे गरीब दलित पिछड़े तो था आदिवासी मुझे ये अपना प्रतिवीम देख सकते हैं मेरे इस निर्बाचन में देश के गरीब वा का अशिरबात सामिल है देश की करोडों, महिलाओं और बेटियों के सपनों और स्यामर्थ की जलक है मेरे इस निर्बाचन में पुरानी लीक से हटकर नई रास्ता पर चलने बाले भारत के आज के जिवाओं का सहोस्पी समिल है एसे प्रगति सिल भारत का नेत्रुत करते हुए आज मैं खूद को गोरबनित में सुस कर रही हूँ मैं आज समस्त देशब्यासियों को विशेशकर भारत के जुवाओं को तो था भारत की मोहिलाओं को ये विश्वस दिलाती हूँ कि इस पत्वर कार्य करते हुए मेरे लिए उनके हीत सर्व करी होंगे देवियों और सोजोन मेरे सामने भारत के राष्ट पतिपत की एसी महान विरासत है जिसने बिश्व में भारत ये लगतंत्र की प्रतिष्टा का निरणत और मोजभूद किया है देश के प्रत्वम राष्ट्रपती डक्टर राजेंद्र प्रसाथ से लेकर स्री रामनाज को बिंचितोक उनेक विभूतियों ने इस पत्व को सुसभिद किया है इस पत्व के साथ साथ देश ने इस महान परंपरा के परतिनी दित्तों का दाइत भी मुझे सोंपा है संबिधान के आलोग में मैं पूरी निष्टा से अपनी कुट्टब्र का निर्वहन करूंगी मेरे लिए भारत के लक्तांत्रिक, सांस्कृतिक आदर्स और सभी देश बासी हमेशा मेरे उज्जा के श्रोत रहेंगे देवियों और सोजन हमारे संबिधानिक संग्राम में सधिनता संग्राम में एक राष्ट के तोर पर भारत की नए जात्रा की रूप्रे का तेयार की है हमारा साधिनता संग्राम उन संग्र्षों और ब्लिदानों की अभिरल धारा है जिसने आजात भारत के लिए कितनी ही आदर्स और संभावनाव की सिंचा था पुज्य बापुने हमें सोराज, सोदेशी, सच्छोता और सच्टा ग्रह द्वाराब भारत के सांस्कृतिक आदोस्चंकी स्थापना का मुआर्गत दिखाया था नेताजी सुभाष चंद्रबस, नेहरूजी, सर्दार पटेल, बाबासाइब आमवेदकर, भगत्चिं, सुक्देव, राजगुरु, चंद्रशेकर आजाद जेसे अनकीने साधिन तस सन्यानियोने हमें राष्ट के सभिमान को सर्भ अपरियराखने के सिख्या दी थी राणी लचमीबाई, राणी बेलू निचियार, राणी गाई दिन लगु और राणी चेन्नी माजेसी अनेको विरांगोनावने राष्ट इच्छा और राष्ट निर्माणे नारी सक्तिकली भुमीका को नेई उज्जा दी है संथाल क्रांती, पाईक क्रांती से लेका कोल क्रांती और भील क्रांती ने सतन्तरोत्र संग्षूंग्रा में आधिवासी जोगदान को और ससकति किया सामाजीक उत्थान एबंग देश प्रेम के लिए धर्तिय वा भुगवान विश्टामुंडा जी के वलिदान से हमें प्रेरोना मिली थी मुझे खुशी है कि आजादी की लगाई में जन्जातियों समुदाय के योगदान को समर्पीत औनेक मियूजयों देश भुर में बनवाय जा रहा है कि देवियों और सोजन एक संग्सोधियों लगतंत्रों के रुप में वचहत्र वोर्ष में भारत ने प्रगोती के संकल्प को सोहवागीता इबंग स्वर्ब सम्मत्य से आगे बढ़ाया है विविधताओं से भरे अपने देश में हम उनेक भासा, धर्म, संप्रता, खानपान, प्रिहन सेहन, रिती रिवाजयों का अपनाते हुई एक भारत, स्रेष्ट भारत की निर्माण में सक्रिया है आजादी के पचोहतोर्वें बोस के अफसर पर आया है अम्रुत काल भारत के लिए नए संकल्प का काल खंड है आज में इस नए जूप के स्वागत में अपने देश को नए सोच के साथ तत्पर और तेयार देख रही हुई भारत और हर छेत्रों में विकास का नाय अद्धाय जोड रहा है पर नाम हमारी के वैशिक संकट का सामना करने में भारत ने जिस तरह का सामर्थ दिखाया है उसने पूरे विश्व में भारत के साथ बढ़ाया है हम हिंदुस्तानियों ने अपने प्रयासों से ना सिर्थ इस वैशिक चुनती का सामना किया बलकि दुनिया के सामने नई मापदोन भी स्तापित की कुछी दिन में कुछ दिन पहले भारत ने कोरोना वैक्सिन की 200 क्रोड डोज लगाने का किर्थिमान पनाया इस पूरी लड़ाई में भारत के लोगों ने जिस सहयों साहोस और यक्सोहयों का परिचय दिया वो एक स्वमाज के रूप में हमारी बढ़ती हुई सक्ती और संबेद्धन सिल्ता का प्रती थे भारत ने इन मुश्किल हालात में ना केवल खूद को संभाला बलकि दुनिया की मदद भी की कोराना माहमारी से बने माहुल में आज दुनिया भारत को नई विश्वास से देख रहे हैं दुनिया की आर्थिक स्थिर्था के लिए सप्लाइजेन की सुगमता के लिए और वैसिक सांती के लिए दुनिया को भारत से बहुत उमीद हैं आगा में मेहिनों में भारत अपनी अध्यक्वता में G20 ग्रूप की मेहिन मेजबानी भी करने जा रहे हैं इसमें दुनिया के 20 बड़े देश भारत के अध्यक्यता में बैसिक विश्वयों को मन्थन करेंगे मुझे विश्वा से भारत में होने बाले इस मन्थन से जो निश्कर्ष और नितियां निध्धारित होंगे उनसे आने वाले दोस्वों को की दिशा तैई होगी देभी और सोजनों दोसों को पहले मुझे रायरोंपूर में श्री और बिंदो इंतिग्राल स्कूल में शिख्यत के रूप में कार्य करने का अफसर मिला था कुछी दिनों के बाद श्री और बिंदो जी की एक सो पुचासमी जनम जनती मनाये जाएगी सिख्या के बारे में श्री और बिंदो के विचारों ने मुझे निरंत और प्रेरित किया है जनपति प्रतिनधी के रूप में विभिन वदोंक पर कार्य करते हुए और फिर राजयपल के रूप में भी मेरा सिख्यों सोंस्थानों के साथ सक्रियों जुडाव रहा है मैंने देश के जुबाओं के उस्सा और आत्मोबल को करिब से देखा है हम सभी के स्रधेयों पटोल जी कहा करते थे कि देश के जुबाओं जो आगे बढ़ते हैं तो वो इसी अपने ही भाग्यों नहीं बनाते बलकि देश का भी भाग्यों बनाते हैं आज हम इसे सोच होते देख रहे हैं भोकाल खोर लोकाल से लेका डिजिटाल इंडिया तक हार छेत्रों में आगे बढ़रा आज का भारत विशो के साथ कदम से कदम मिलाका वद्धो की क्रांती 4.0 के लिए पूरी तरह भारत देखा है रेकोर्ड संख्या में बन रहे स्टार्टाप्स में नए नए इनवेट्चन्स में दूर सुदूर छेत्रों में डिजिटाल टेक्नोलोजी की सिवक्यार योता में भारत के युवाओं की बड़ी भूमिका है बीती बर्सों में भारत ने जिस तरह मोहिला सशक्ति करण के लिए निर्नों लिए है नितिया बनाए गिये है इससे भी देश में एक नए शक्ति का संचार हुआ है मैं चाहती हूँ कि हमरी सभी बेहने Jetia अधिक से अधिक सो सक्तों तो ट्रेश के हार चेत्रों में अपना योगदान बढ़ाती है मैं अपने देश के जुबाओं से कहना चाहती हूँ कि अपने भविश्यों का निर्मन कर रहें वल्कि भवविश है वो इस भविशो के भारत की नीब भी राख रहे हैं देश के राष्ट्रपती के तोर पर मेरा हमेशा आपको पूरा सोयग रहेगा देवियों और सुझों विकास और प्रगति सिल्ता का अर्थ निरंत और आगे बढ़ना होता हैं लेकिन साथ ही अपने अतित का ज्यान भी उतना ही आवस्यों के आज जो विश्चों सास्टेनेबल प्लानेट की बात कर रहे हैं तो उसमें भारत की प्राचीन परमपरा हमारी अतित की सास्टेनेबल लाइफस्टाइल की भूमी का और बढ़ जाती है मेरा जन तो उस जन जातियों कर उंपरा से हुआ है जिसने हजारों बोस से प्रकुति के साथ तालमेल बना का जीवन को आगे बढ़ाया मैंने जंगल और जोलासोयों के महत्तों को अपने जीवन में मेहसूस किया है हम प्रकुति से जरूरी संग्साधन लेते हैं और उतनी ही स्रद्धा से प्रकुति से से शेभावी करते हैं कि यहां कि संभेद्वल सिल्ता का आज बशीक उनिर्यारियोता बन गया है मुझे इस बात की प्रसंता है कि भारत पुर्यावण सोरक्ष्ण के चेत्रों में बिश्चो का मार्गदर्शक बन रहा है देभियों और सोजन मैंने अपने अप्तोक के जीवन में जोन सेवा में ही जीवन की साथ्थोक्ता को अनुभब किया है स्री जगनात खेत्र के एक प्रख्यात को भी भीमभई जी की कोविता की एक पंक्ती है मो जीवन पचेन और के पड़ी थाओ जगत उधार और थाथ अपने जीवन के हीत ओ हीत से बड़ा जगत कल्णान के लिए कार्या का नाम दाए जगत कल्णान की इसी भावना के साथ में आप सोब के विश्वास पर खरा उतारने के लिए पूरी निष्टा वा लगन से काम करने के लिए सोध्याव तत्पर रहूंगे आए हम सभी एक जूट होका समर्पित भाव से पत्तव्य पत्पर आगे बढ़े तो था वही वावसाली वा आत्मो निर्भर भारत का निर्मार का निर्मार का खिण्यवाद जय ही जय है झाल झाल झाल